Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज जो है हम CLASS 12 का सैंपल पेपर सोल्व करने जा रहे हैं, जो कि ये सैंपल पेपर है MELODIC INSTRUMENT TERM 1 का 2021-22 का ये आपका सैंपल पेपर है, तो जिसको आज हम सोल्व करेंगे। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को कंप्लीट देखें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को भी जोर सब्सक्राइब करें। जैसे कि आपको पता है कि म्यूजिक का एग्जाम जो है आपका 15 मार्क्स का रहेगा। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संगीत रत्नाकर में कितने अध्याय हैं? अगर आपको यहाँ से ये समझ नहीं आ रहा हो तो आप इसके ऑप्शन इंग्लिश में भी देख सकते हैं। 8, 7, 9 या फिर 10। तो इसका राइट आंसर है 7, यानी कि आपका, आपका बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट है कि 10 मात्राओं की ताल है, झपताल, दादरा, रूपक या फिर तेज ताल। 10 मात्राओं की ताल का नाम है झपताल। नेक्स्ट है भैरव राग का वादी स्वर है रे प ध म। तो भैरव राग का जो वादी स्वर है वो है आपका ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राग बागेश्वरी का गायन और वादन का समय सुबह, दोपहर, रात्रि या फिर शाम। तो राग बागेश्वरी जो है रात्रि के समय में गाया जाने वाला राग है, रात्रि के दूसरे पहर में गाया जाने वाला ये राग है। फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, गामा धा धा पा गामा रे रे सा, ये किस राग की पकड़ है? भैरवी, बिहाग, भैरव या फिर खमाज। तो ये आपके भैरव राग की पकड़ है। सुबह के समय गाए बजाए जाने वाले राग खमाज, भैरव, बागेश्वरी या फिर बिहाग। तो सुबह के समय जो है आपका भैरव राग गाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीत रत्नाकर के लेखक हैं V N Bhatkhande, Sharangdev, V D Puluskar, Bharat Muni. तो इसका राइट आंसर है पंडित शारंगदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राग बागेश्वरी का थाट है कल्याण, भैरव, काफी, खमाज। तो राग बागेश्वरी का जो थाट है वो है आपका काफी। नाइन्थ क्वेश्चन है, झपताल के विभागों की व्यवस्था। तो 2 3 2 3 3 3 3 3, ये है आपका 4 4 4 3 2 3 2। अगर आपको ये लैंग्वेज समझ नहीं आ रही हो तो आप जो आपके इंग्लिश में, अ, ऑप्शन दिए हुए हैं आप वहां से भी देख सकते हो इसको। तो झपताल के विभागों की व्यवस्था होती है 2 3 2 3। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संधि प्रकाश राग जो है किस समय में गाए बजाए जाते हैं? 10 से 4, 7 से 10, 4 से 7, मिड नाइट यानी कि मध्य रात्रि में। तो संधि प्रकाश राग जो होते हैं रेधा कोमल स्वर वाले राग होते हैं और ये 4 से 7 जो है गाए जाते हैं। तो आपका थर्ड ऑप्शन राइट होगा। मींड के लिए हम किस चिन्ह का प्रयोग करते हैं? उल्टा अर्धचंद्राकार है, ये लाइन है, फिर क्रॉस है, फिर जीरो यानी कि खाली। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट होगा। मींड के लिए हम उल्टा चंद अर्धचंद्राकार का प्रयोग करते हैं। जैसे सा से मा तक की हमें मींड लेनी है तो ऐसे में उल्टा अर्धचंद्राकार जो है दिखाना होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मसीद खानी गत के बोल हैं। दिर दा दिर दारा दा दारा, दिर दारा दा दिर दारा दिर दारा। दारा दिर दिर दारा दारा दा दादिर दिर दिर दारा दारा। तो आपका फ़र्स्ट ऑप्शन जो है राइट होगा, दिर दा दिर दारा दा दारा। आपका थर्टीन क्वेश्चन है कि जमजमा का संबंध है तबला, सितार, पखावज या फिर तानपुरे से। तो जमजमे का जो संबंध है वो आपके सितार से है, ये प्रक्रिया जो है सितार पर की जाती है। राग भैरव में कितने कोमल स्वरों का प्रयोग होता है? दो, तीन, चार, एक। तो फ़र्स्ट ऑप्शन राइट है, आपके दो कोमल स्वर लगते हैं, रे और ध। जब ताल में जो खाली है बताना है किस कौन सी मात्रा पर है? सेवन, सिक्स, एट या फिर नाइन। तो छठी मात्रा पे जो है आपका ये खाली है, जहाँ पे आपका शब्द आएगा तीन। नेक्स्ट है आपका कोमल गनी वाले राग किस समय गाए बजाए जाते हैं? Morning seven to ten, ten A M to four P M, four A M to seven A, four A M to seven A M, any time यानी कि किसी भी समय गाए बजाए जा सकते हैं। तो कोमल गनी वाले जो राग होते हैं वो आपके दस से चार गाए जाते हैं। बी ऑप्शन आपका राइट होगा, यानी कि यहाँ से ब। सेवनटीन क्वेश्चन है, संगीत रत्नाकर में कितनी देसी तालों का वर्णन है? तो इसके ऑप्शन जो है हम इंग्लिश में ही देख लेते हैं। 120, 200, 130, 140 या फिर 150। तो देसी जो ताले हैं आपकी संगीत रत्नाकर में वो है 120 और मार्गी जो ताले हैं वो है आपकी पाँच। ठीक है, समय सिद्धांत के अनुसार स्वरों के आधार पर हिंदुस्तानी संगीत के राग के कितने भागों में वर्गीकृत है? दस, पांच, तीन या फिर सात। तो इसका राइट आंसर है तीन। तीन कैसे? रेधा कोमल स्वर वाले राग, रेधा शुद्ध वाले राग और थर्ड आपका है गोमल गन, कोमल गनी स्वर वाले राग। नेक्स्ट है कि सही क्रम चुनना है, अलाप, द्रुतगत, जोड़ या फिर झाला। अलाप, जोड़, द्रुतगत या फिर झाला। तो सबसे पहले अलाप बजाए जाएँगे, फिर जोड़ा, जोड़, फिर द्रुतगत, फिर झाला। संगीत रत्नाकर में कितने रागों का विवरण दिया हुआ है? 164, 265, 264, 266। तो 264 इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि स्वरों के उतरते क्रम को क्या कहते हैं? आरोह, अवरोह, पकड़ या फिर चलन। तो इसका राइट आंसर है अवरोह। स्वरों के उतरते क्रम को क्या कहा जाता है? अवरोह। अब इसमें यह बताना है कि आपका संगीत रत्नाकर में जो छठा अध्याय है वो किस चीज का है? स्वर अध्याय, ताल अध्याय, वाद्य अध्याय या फिर राग विवेक का अध्याय। राइट आंसर होगा आपका वाद्य अध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग बागेश्वरी का वादी स्वर है ग, म, प, नी। तो इसका राइट आंसर है म। राग बागेश्वरी का वादी स्वर जो है म है और संवादी है सा। भैरव का आरोह बताना है, सारे गामा पाधा निसा सभी में ये लिखा हुआ है, लेकिन रे और धा कोमल लगते हैं, तो ऐसा ऑप्शन राइट होगा जिसमें रे और धा कोमल लग रहे हैं, तो आपका ऐसा ऑप्शन है थर्ड।
ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है ये। राग भैरव में सभी सातों स्वर का प्रयोग होता है, बात बिल्कुल ठीक है। राग भैरव की जाति षाड़व संपूर्ण है, नहीं, जब सातों ही स्वर का प्रयोग होता है तो जाति संपूर्ण संपूर्ण बनेगी, यानी कि ए ऑप्शन आपका राइट है और बी गलत है। तो ऐसा है आपका फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, किंतु कथन ए गलत है, तो नहीं, कथन ए तो सही है। सेकंड ऑप्शन देखते हैं, कथन ए सही है किंतु कथन ब गलत है, ये बात ठीक है आपकी, सेकंड ऑप्शन राइट होगा। झपताल में चार विभाग होते हैं, बात ठीक है। झपताल में दो तीन दो तीन के हिसाब से जो है विभाग व्यवस्था होती है, दोनों ही ठीक है। तो कथन ए और ब जो है दोनों ही सही है, इस कारण से आपका थर्ड ऑप्शन जो है राइट होगा। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन देखते हैं। इसमें आपको ये बताने हैं कि प्रथम अध्याय, द्वितीय अध्याय, तृतीय अध्याय, चत, जो चतुर्थ अध्याय है वो जो संगीत रत्नाकर में बताए गए हैं किस हिसाब से है। तो सबसे पहले प्रथम अध्याय जो है आपका स्वर अध्याय है, ठीक है, फर्स्ट का होगा फोर्थ ऑप्शन राइट। द्वितीय अध्याय जो है आपका वो है आपका राग विवेक का अध्याय। तृतीय अध्याय जो है आपका वो है प्रकीर्णन अध्याय और चतुर्थ अध्याय है आपका प्रबंध अध्याय। तो आपके सातों के सातों जो आपके अध्याय हैं वो आपको लाइन वाइज सीक्वेंस सीक्वेंस से जो है याद हो, ठीक है। ये चार विभाग तो आप अध्याय पता चल गए। पांचवा अध्याय है आपका ताल अध्याय का, छठा अध्याय है आपका वाद्य अध्याय और सेवंथ अध्याय है आपका नृत्य अध्याय, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखें। तो देख लेते हैं कि इसमें कौन सा ऑप्शन जो है आपका राइट होगा। ए का जो है फोर्थ आएगा, ब का जो आएगा आपका फर्स्ट आएगा, तो इस कारण से आपका ये बी ऑप्शन राइट है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन देखते हैं। संगीत रत्नाकर ग्रंथ तेरहवीं शताब्दी में लिखा गया, ठीक है। संगीत रत्नाकर मध्यकाल का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है, दोनों ही सही है, तो कथन ए और ब दोनों सही है। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन देखते हैं। वादिक स्वर अगर सारे गांव में से होगा तो वो पूर्वांगवादी राग बन जाता है। नेक्स्ट है आपका तीन से चार स्वरों को एक मिजराम में जल्दी से बजाना, ये क्रिया जो है कृंतन कहलाती है। ध्वनि को बिना खंडित किए एक स्वर से दूसरे पर जाना ये आपका मींड कहलाता है। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन जो है राइट होगा। ये आपका सेकंड ऑप्शन जो है इसमें राइट है। लास्ट क्वेश्चन आज का, रजा खानी गत के बोल जो है ये आप लास्ट वाले जो देख रहे हो थर्ड, बागेश्वरी सामा स्वर की संगति की जाती है, मतलब सामा स्वर को बार बार गाया जाता है। और झपताल की बात की जाए तो आ, सादरा जब हम गाते हैं तो उस समय झपताल का जो है प्रयोग किया जाता है, तो इसका बी ऑप्शन ही राइट होगा। Thank you. आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर आपकी कोई भी क्वेरी है then comment जरूर करें। Thank you.